हेलो साथियों, आप सभी को मेरा नमस्कार। आप सभी का एक बार फिर से अपने YouTube channel राज एजुकेशन help में स्वागत है। साथियों, आज हम हमेशा की भांति प्रीवियस पेपर प्रीवियस पेपर आपके सामने रख रहे हैं साथियों। और ये पे, प्रीवियस पेपर किसका है? ड्राइवर भर्तियों से संबंधित। तो दोस्तों, अगर आप किसी भी ड्राइवर भर्ती की तैयारी कर रहे हैं तो ये प्रीवियस पेपर आपके काम आएगा। तो आप सभी का राज एजुकेशन जो यूट्यूब चैनल है इसमें हार्दिक स्वागत है। और साथियों, अगर आप किसी भी ड्राइवर भर्ती की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए वीडियो ये लाभदायक होने वाला है। बहुत अच्छे प्रश्न इसमें मैं शामिल कर रहा हूँ। साथ ही साथियों, मैं आपको बता दूं कि अगर आप ड्राइवर की तैयारी कर रहे हैं तो हमारा एक मोबाइल एप्लीकेशन है STUDY8HOME, आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। इस पर काफ़ी कुछ ड्राइवर का कंटेंट आपको मिलेगा, क्योंकि ये एप्लीकेशन केवल ड्राइवर भर्तियों के लिए बनाई गई है। तो चलो शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। सबसे पहले प्रश्न पे चलते हैं। सबसे पहला ही प्रश्न हमारा है कि दिखाए गए संकेत का प्रकार बताएं। तो आपको पता है त्रिभुज में है, चेतावनी संकेत है, मोड़ा हुआ है, तो मतलब क्या हुआ, अगर इसको हम यहाँ से काट देते तो क्या है, ये ओवरटेक आपके यू टर्न मतलब मना ही होता, लेकिन यहाँ ऐसा किया हुआ है तो ये यू टर्न का संकेत है। त्रिभुज में होने से साथियों ये क्या हो जाएगा, अनिवार्य नहीं होगा, सूचनात्मक नहीं होगा, सावधानी संकेत होगा। तो यहाँ cautionary sign B option number यहाँ है। चेतावनी शब्द यहाँ नहीं आया है तो आप घबराएं नहीं, आप सावधानी से देखें प्रश्न की लैंग्वेज। प्रश्न संख्या दो को मैं बात करता हूं। हल्का वाहन चलाने हेतु लर्निंग लाइसेंस प्राप्त करने के लिए कितने वर्ष की आयु तक चिकित्सा प्रमाण पत्र की आवश्यकता नहीं है। आपको बताना है कि चिकित्सा प्रमाण पत्र की जो आवश्यकता होती है, अगर आप लाइट मोटर व्हीकल्स के लिए लाइसेंस बनाने के लिए जाते हैं तो आपको चिकित्सा प्रमाण पत्र की आवश्यकता नहीं होती कितनी साल तक। तो साथियों मैं बता दूं, अगर आप 50 साल की उम्र तक अगर आप आवेदन करते हैं लाइसेंस के लिए तो आपको चिकित्सा प्रमाण पत्र की आवश्यकता नहीं है हल्के मोटर वाहन के लाइसेंस के आवेदन करने के लिए। तो इसका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। अगले प्रश्न पर चलते हैं। प्रश्न संख्या तीन है हमारा। यहाँ आप इस साइन को देख सकते हैं, राउंड आकार में है, मतलब कि ये आदेशात्मक चिन्ह है और दो रेखाएं हैं, क्रॉस का चिन्ह है बीच में, तो यानी कि no standing no stopping, no stopping no और नो स्टैंडिंग, ये चिन्ह ये कह रहा है। तो इसमें ना रुके ना खड़े रहें, यानी कि नो स्टॉपिंग और स्टैंडिंग। तो आपको ध्यान रखना है यहाँ ये दो रेखाएं हैं, ठीक है। तो ये आदेशात्मक चिन्ह है, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। निजी वाहन की नंबर प्लेट, निजी वाहन की नंबर प्लेट होती है, तो आप सबको पता है सफेद पृष्ठभूमि पे काले अक्षर होते हैं। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा, black letters on white background. अगले प्रश्न पर चलते हैं।
प्रश्न संख्या पाँच है, मानव रहित रेलवे क्रॉसिंग पार करते वक्त चालक क्या करेगा? मानव रहित यानी कि वहां पर गार्ड की व्यवस्था नहीं है, हॉर्न बजाकर आगे बढ़ेगा, नहीं, गलत होगा। रुकें और चालक या वाहन से कोई भी आदमी नीचे उतरकर जांच करें कि किसी भी ओर से ट्रेन या ट्रॉली तो नहीं आ रही। बिल्कुल सही बात है, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट जवाब हो जाएगा। अगले प्रश्न पर बात करते हैं, मोटर वाहन चलाने के लिए लर्निंग लाइसेंस प्राप्त करने हेतु न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? मोटर वाहन चलाने लर्निंग लाइसेंस की बात हो रही है, तो लर्निंग लाइसेंस के लिए जो न्यूनतम आयु है वो आपके अठारह वर्ष है, वो होनी चाहिए मोटर वाहन के लिए। अगले प्रश्न पर बात करते हैं हम, दिखाया गया संकेत का अर्थ बताएं। तो इसमें त्रिभुज में मतलब चेतावनी है, एक बच्चा इसमें दौड़ रहा है मतलब स्कूल आगे है, ये स्कूल अहेड या आगे पाठशाला है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट हो जाएगा। अगले प्रश्न पर बात करते हैं, प्रश्न संख्या आठ है, राज्य से जारी हुआ ड्राइविंग लाइसेंस कहाँ तक मान्य होता है? तो मैं आपको बता देता हूँ साथियों, कहीं भी किसी भी आरटीओ क्षेत्र से, आरटीओ कार्यालय से आप लाइसेंस बनवा दें, लेकिन वो पूरे भारत में मान्य होता है। तो इसका ऑप्शन नंबर ए का करेक्ट हो जाएगा कि पूरे भारत में, पूरी दुनिया में मान्य नहीं होगा दोस्तों, ये इसका जवाब नहीं होगा, बल्कि पूरे भारत में मान्य होगा। अगर दुनिया में मान्य करना है तो इंटरनेशनल ड्राइविंग लाइसेंस है वो बना बनवाया जाता है, वो आपको बनाना पड़ेगा। अगले प्रश्न पर बात करते हैं, प्रश्न संख्या नौ है हमारा, सिंपल है, दिखाए गए संकेत का अर्थ बताएं। तो ये तो आपके सूचनात्मक चिन्ह है और यहाँ चार पाई है तो मतलब आराम गृह, ये कौन सा हो जाएगा? आराम गृह यानी कि विश्राम स्थल, resting place. Option number C correct हो जाएगा। अगले प्रश्न पर बात करते हैं, आपके वाहन से हुई दुर्घटना में यदि कोई व्यक्ति जख्मी हो जाता है तो आपको क्या करना चाहिए? नज़दीकी पुलिस स्टेशन में रिपोर्ट दर्ज कर घायल व्यक्ति को अस्पताल पहुंचाना, पहले पुलिस स्टेशन नहीं जाना है। कभी भी अगर दुर्घटना हो जाए तो आपको करना क्या है, सबसे पहले जो घायल व्यक्ति है उनकी सहायता करनी है, उनको प्राथमिक उपचार देना है, उसके बाद में तुरंत अस्पताल पहुंचाना है, उसके बाद में आपको पुलिस स्टेशन में है वो जानकारी देनी है। तो पहले घायल व्यक्ति को अस्पताल ले जाना चाहिए और बाद में पुलिस स्टेशन में रिपोर्ट दर्ज करानी चाहिए। तो इसका ऑप्शन नंबर आपकी सी है, सॉरी बी है, वो करेक्ट हो जाएगा। यानी कि पहले आपको सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइंस भी है, अगर किसी भी घायल व्यक्ति को अगर कोई भी व्यक्ति अगर सहयोग करता है तो उसे कानूनी प्रक्रिया में इसे बाहर रखा जाएगा, क्योंकि पहले ये होता था कि जो उसको अस्पताल पहुंचाता था उसके सरदर्द हो जाता था उसका घटना। इनमें से कौन सा संकेत दोनों साइड पार करें के लिए है? बहुत अच्छा प्रश्न है, अभी एग्जाम में ये पूछा गया था, तो इसका तो जवाब हो जाएगा इस ओर पार करें, इस ओर पार करें।
इस ओर पार्क करें। लेकिन जो प्रश्न में पूछा गया है, जो प्रश्न में पूछा गया है वो है दोनों साइड पार्क करें, तो दोनों साइड में आपको पता है ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट हो जाएगा। बहुत अच्छा प्रश्न है ये भी। पंजीकरण नंबर प्लेट होनी चाहिए। पंजीकरण जो नंबर प्लेट है वो आपकी कैसी होनी चाहिए, तो आपको सबको पता है, मैंने भी अपने नोट्स में भी लिख रखा है, काफ़ी कई बार ये प्रश्न मैं पूछ चुका हूँ आपसे कि जो आपकी नंबर प्लेट है उसमें जो अक्षर होंगे उनकी भाषा अंग्रेजी होगी और जो अंक होंगे उनकी भाषा अरबी होगी। तो अर, अरबी नहीं, यहाँ अरबी का है तो वही बात है। ऑप्शन नंबर एक अंग्रेजी भाषा में तथा अंक अरबिक लिपि में, in English language and with Arabic numerals, यानी कि नंबर है वो आपके अरबिक में आएंगे। प्रश्न संख्या हम तेरह देखते हैं, दिखाए गए संकेत का अर्थ बताएं। बिल्कुल सही जवाब है, ये भी बहुत अच्छा प्रश्न है और बार बार आ रहा है। ये मतलब आदेशात्मक चिन्ह है और इसमें मोटरसाइकिल और गाड़ी को बीच में से काट दिया गया, मतलब कि जो सभी प्रकार के जो वाहन है वो प्रतिबंधित है, ऑल व्हीकल्स प्रोहिबिटेड। अगले प्रश्न पर बात करते हैं, टेल गेटिंग किसे कहते हैं। बहुत अच्छा प्रश्न है, इसको घुमा के भी पूछ सकता है आपसे। तो टेल गेटिंग किसे कहते हैं? आपकी गाड़ी यहाँ चल रही, कोई कोई गाड़ी यहाँ चल रही है, आप इस गाड़ी के एकदम बगल में, सॉरी एकदम पीछे खतरनाक तरीके से स्पीड में गाड़ी यहाँ चला रहे हैं, तो इसे हम टेल गेटिंग कहेंगे। तो इसका मतलब हुआ कि आगे चल रहे, ऑप्शन नंबर एक, अपने वाहन के आगे चल रहे किसी भी वाहन के पीछे एकदम पास खतरनाक तरीके से गाड़ी चलाना, बिल्कुल सही जवाब है। ऑप्शन नंबर एक इसका सही होगा, यानी कि किसी भी वाहन के अगर पीछे एकदम नज़दीक खतरनाक तरीके से मतलब गाड़ी चलाना टे, टेल गेटिंग है वो कहलाता है। तो प्रश्न संख्या अगला देखते हैं, प्रश्न संख्या पंद्रह है, सिंपल प्रश्न है, राउंड में यानी कि आदेशात्मक चिन्ह है और बाईं ओर इशारा कर रहा है, मतलब बाएं रखे, बाएं रखकर ही आपको गाड़ी चलानी है, तो ये एक प्रकार का क्या है, आदेशात्मक चिन्ह है, मैंडेटरी साइन है। इसमें देखो अब अनिवार्य संकेत नाम आया है, न कि आदेशात्मक। तो अनिवार्य संकेतों को दोस्तों इस पर आप इनका पालन करना जरूरी है, नहीं तो आपका जुर्माना लग सकता है, चालान काटा जा सकता है। अगले प्रश्न पर बात करते हैं, प्रश्न संख्या सोलह है, निवास स्थान का पता एक से दूसरी जगह बदलने की स्थिति में आपको कितने दिनों के अंदर आरटीओ को सूचित करना चाहिए। बहुत अच्छा प्रश्न यहाँ पे पूछा गया है कि निवास स्थान का पता है एक से दूसरी जगह बदलने पर, माना कि आप अजमेर के निवासी हैं, आपने कोई गाड़ी खरीदी है और आप उसके पश्चात में भरतपुर चले गए हैं, अब आपको परिवहन कार्यालय को सूचना देनी पड़ेगी कितने दिनों के भीतर, एक माह के भीतर। आपको एक माह की छूट होती है, आपको एक माह के अंदर आरटीओ कार्यालय में सूचित करना होगा कि मैंने अपना स्थान है वो बदल लिया है। तो अगले प्रश्न पर बात करते हैं, प्रश्न संख्या सत्रह है, दिखाए गए संकेत का अर्थ बताएं। राउंड में यानी आदेशात्मक चिन्ह है, मैंडेटरी चिन्ह है और इसमें आगे जाने को काट दिया गया है, यानी कि क्या है, आप बताएं कमेंट में बताएं देखिए इसका जवाब सही क्या होगा। बहुत अच्छा प्रश्न है देखो। तो इसका मतलब है प्रवेश निषेध। वैसे देखो मैं आपको मैं बताऊं कि इस साइन का मतलब है जाना निषेध है, और ये एरो अगर हमारी ओर आ रहा होता, क्योंकि ये हमसे दूर जा रहा है, ये आ रहा है, तो प्रवेश निषेध होता है। लेकिन इसमें ऑप्शन के हिसाब से क्या है, ये प्रवेश निषेध ही होगा कि आप जहां जा रहे हैं वहां जाना मना है, तो प्रवेश निषेध नो एंट्री इसमें हो जाएगा। अगले प्रश्न पर बात करते हैं। प्रश्न संख्या अठारह है, मोटर वाहन अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठासी के अनुभाग 112 के अनुसार जो 112 है वो किससे संबंधित है, आपको ये बताना है। तो जो आपके अधिनियम अनुभाग 112 है, 112 किससे संबंधित है, वाहन की गति से संबंधित है। गति का जो नियम है कि आपको गाड़ी कितनी अधिकतम गति पे चलाना चाहिए, उस हिसाब की जो चीज़ें हैं उन चीज़ों के लिए 112 जो अधिनियम में 1988 का एक्ट है, आपकी जो धारा 112 है उसमें गति का प्रावधान किया गया है। तो ऑप्शन नंबर एक, वाहन को मर्यादित गति सीमा से तेज नहीं चलाया जा सकता। मर्यादित यानी कि जो निर्धारित है, can not drive more than speed limit. अगले प्रश्न पर बात करते हैं। इनमें से मानव रहित रेलवे क्रॉसिंग 50 से 100 मीटर के लिए, आपको पता है 50 से 100 मीटर के लिए कितनी एक ही रेखा होती है, और यानी कि 100 से 200 मीटर के लिए दो रेखाएं होती है। तो ये दो रेखाओं वाला तो होगा ही नहीं, ये तो दोनों ही गलत हो गए पहले ही। अब यहाँ मानव रहित यानी कि गार्ड की व्यवस्था नहीं की गई है। तो अब इसमें आप देखते हैं कि जहाँ पर ये जाली दिख रही है इसका मतलब है यहाँ सुरक्षा है, और यहाँ सीधी ट्रेन ही दिख रही है, मतलब ट्रेन आ सकती है, ट्रेन आने की संभावना है, मतलब आप सीधे पार कर रहे हैं, तो यहाँ मतलब यहाँ गार्ड नहीं है, तो आप इसको राइट माने। जैसे याद करें यानी कि सौ पचास से सौ मीटर के लिए एक रेखा होती है, ये जो दो रेखाएं बनाई हुई देखो यहाँ पे, तो यहाँ अगर एक रेखा है तो इसका मतलब पचास से सौ मीटर है, और दो रेखा का मतलब है सौ से दो सौ मीटर है, ठीक है। तो आप इस बात को भी ध्यान रखें। और इसके अलावा मैं बताऊं आपको, जहां ये जाली दिख रही है, जाली का मतलब है यहाँ फाटक लगी हुई है, और यहाँ फाटक के साथ साथ में यहाँ पर गार्ड भी लगाया हुआ है, और यहाँ सीधी ट्रेन दिख रही है, मतलब यहाँ मानव रहित रेलवे क्रॉसिंग है। तो इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। ईंधन बचाने के लिए आप क्या करेंगे? वाहन को निम्न गियर में तेज चलाएंगे, वाहन को उच्च गियर में ज़्यादा गति से चलाएंगे, वाहन को सिफारिश की गई मध्यम नियत गति से चलाएंगे, वाहन को उच्च गियर में धीमी गति से चलाएंगे। तो बहुत अच्छा प्रश्न है कि आप ईंधन की बचत करना चाहते हैं तो आप किस प्रकार से अपने वाहन को है वो चलाएंगे। तो सबसे ज़रूरी बात है कि वाहन को सिफारिश की गई मध्यम नियत गति से चलाएं आप। वाहन को सिफारिश की गई मध्यम नियत गति से, जो कंपनी जो इसका मैन्युफैक्चरर है वो एक स्पीड बताता है कि इस स्पीड पर यह गाड़ी सबसे अच्छा अपना परफॉर्मेंस है वो देगी, तो आप उसी स्पीड से चलाएं। तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट हो जाएगा। बहुत अच्छा प्रश्न है, वापिस परीक्षा में पूछे जाने की पूरी पूरी संभावना है। अगले प्रश्न पर बात करते हैं। रात के समय वाहन जब सड़क के साइड में पार्क करें तब हमें क्या करना चाहिए? वाहन को लॉक करें, जिस व्यक्ति के पास उस प्रकार के वाहन चलाने का लाइसेंस हो उस व्यक्ति को चालक की सीट पर बैठने चाहिए। पार्किंग लाइट चालू ही रखें, इनमें से कोई नहीं। यानी रात के समय वाहन जब सड़क के साइड में पार करते हैं तो हमें क्या करना चाहिए, ये इसमें पूछा गया। बहुत अच्छा प्रश्न है ये भी। तो अब जब भी आप सड़क के साइड में पार करते हैं तो आपको पार्किंग लाइट है वो चालू रखनी है। ड्राइवर को या चालक को सीट पे बैठने की आवश्यकता नहीं है, लॉक करने से भी काम नहीं चलेगा, आपको पार्किंग लाइट है वो ऑन करनी पड़ेगी। ओवरटेकिंग मना है, जब आगे का रास्ता दिखाई ना दे, सीधे रास्ते पर, ग्रामीण इलाके में, सभी जगह। अब ये आपके जो ओवरटेकिंग मना कहाँ हो सकती है, ग्रामीण इलाके में ओवरटेकिंग कर सकते हैं, सीधे रास्ते में ही कर सकते हैं, लेकिन जहाँ रास्ता साफ दिखाई नहीं देता है या आगे का रास्ता जहाँ पर नहीं दिखाई देता है वहाँ पर ओवरटेकिंग मना ही होती है। तो ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट हो जाएगा। When the road ahead is not visible, यानी जहाँ पर मार्ग नहीं देखा जा सकता। पार्किंग स्थल पर वाहन के बीच का अंतर होना चाहिए। पार्किंग स्थल पर आप गाड़ी खड़ी करते हैं तो दो गाड़ियों के बीच जो दूरी है वो कितनी होनी चाहिए, ये इसकी पूछ रहा है। तो कम से कम तीन फीट इसकी दूरी है वो होनी चाहिए। तीन फीट की दूरी दो वाहनों के बीच में पार्किंग स्थल पर होनी चाहिए। अगले प्रश्न पर मैं बात करता हूं। आप दो लेन वाले रास्ते पर वाहन चला रहे हैं, आपके आगे की ओर चल रहा वाहन धीमी गति से चल रहा है और आगे का रास्ता ओवरटेकिंग के लिए बिल्कुल साफ है, तो आप क्या करेंगे? वाहन को बाएं ओर से आगे ले जाएंगे, वाहन को दाएं ओर से बाहर आगे ले जाएंगे, वाहन को अनुकूल ओर से आगे ले जाएंगे, वाहन आगे ही नहीं ले जाएंगे। तो आप सबको पता है आगे का वाहन धीरे चल रहा है, रास्ता एकदम साफ है, सावधानी से आप ओवरटेकिंग कर सकते हैं। तो वाहन के बाईं साइड से नहीं, वाहन के दाईं साइड से, कौन सी, राइट साइड से। मैं अंग्रेजी में बात करूं तो राइट साइड से, हिंदी में बात करूं तो दाएं साइड से आपको इसमें ओवरटेक करना है। तो ऑप्शन नंबर इसका बी है वो करेक्ट हो जाएगा। अगले प्रश्न पर मैं बात करता हूं, प्रश्न संख्या पच्चीस है, गुड्स कैरेज के लिए जमीन से माल की अधिकतम ऊंचाई कितनी होनी चाहिए? जो गुड्स कैरेज है, गुड्स यानी क्या होता है, यहाँ गुड्स का मतलब अच्छा नहीं है, यहाँ गुड्स गुड्स कैरेज का मतलब है मालवाहक। जो गुड्स यानी होता है वस्तुएं, वस्तुओं को जो वहन करता है वह वाहन, उसकी जमीन से अधिकतम हाइट है वो कितनी होनी चाहिए, इसमें पूछा गया है। तो आप सबको पता होगा कि जो कोई भी जो ये गुड्स कैरेज होते हैं, मालवाहक होते हैं, इनकी अधिकतम जो आपकी ऊंचाई है वो तीन पॉइंट आठ मीटर से अधिक नहीं होनी चाहिए। ऑप्शन नंबर एक इसमें करेक्ट हो जाएगा। तो इस प्रकार इस प्रकार आज मैंने आपके सामने पच्चीस परसेंट जो ड्राइविंग प्रीवियस पेपर के रूप में आपके सामने रखे हैं, तो दोस्तों ये आपको ज़रूर पसंद आए होंगे। अगर पसंद आए तो इसे लाइक करें और कमेंट करें। कोई समस्या है तो, किसी भी प्रकार की कोई समस्या आपके सामने आ रही है तो कमेंट भी ज़रूर करें। और दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी करें, बेल आइकन को दबा दें, क्योंकि लगातार यहाँ पर केवल ड्राइवर भर्तियों की जो तैयारी है वो हम करवा रहे हैं। तो साथियों अभी के लिए इतना ही, फिर से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।